पास मोल्ड मास्क है इसके अंदर मिन थोड़ा सा रोस वाटर एड़ करा है आप चाहें तो अगर आपके पास रोस वाटर नहीं है तो आप कोई भी विसलरी वाटर, सिंपल वाटर या आप टैप वाटर भी यूज़ कर सकते हैं बट ध्यान रहें आप कोई खारी पानीज में यूज़ ना करें अब इसका एक स्मूथली सा पेस्ट बना लीजिए जो ज्यादा पतला ना हो और ज्यादा कैड़ा ना हो ऐसा बनाईए कि आप अपने फेस पे लगाएं तो ये टपके ना तो दीखें मैंने इसको ज्यादा पतला नहीं करते हुए पूरे फेस पे लगा दिया है और मैंने अपनी नोस की जगा छोड़ दी है जिससे की प्रॉपरली सास आता रहे है ठीक है अब इसके बाद मैं इसको छोड़ दूँगी 15-20 मिनट्स के बाद मैं चेक करूँगी कि हमारा मास्क सूख गया है या नहीं सूखा है तो ये हमारे किसकी चीज में आपको रिंकल्स पढ़ गए है या आपके फेस पे कोई ग्लो नहीं आ रहा तो आपको इंस्टंट इंग भी देगा और आपकी स्कीन को टाइट भी करेगा यह सबी स्कीन के कोड़िंग अलग-अलग आते हैं जो अभी मैंन के यूज कर रही हूं वह वाइटमीन C का है स्की कि अच्छा रिजर्ट देता है बट सुरी गाइज मैं आपको इनका फेस नहीं दिखा सकती हूं मेरी क्लाइट की रिक्वार्मेंट नहीं थी कि अपना फेस कोई नहीं उसके लिए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अपने दूसरे क्लाइट का फेस दिखा हूं तब तक झाल